नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं मौलिक अधिकार को। और मौलिक अधिकार बोले तो इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? मौलिक अधिकार को कहते हैं Fundamental Right. क्लियर यहाँ पे। अब Fundamental Right जो है हमारे संविधान में भाग 3 में Article 12 से लेकर 35 तक आते हैं। ओके, तो ये Part 1 है। 3 पार्ट या मैक्सिमम दो, मतलब मैक्सिमम 3 पार्ट और मिनिमम 2 पार्ट के अंदर आप लोगों को मौलिक अधिकार करवाए जाएंगे, क्योंकि थोड़ा बहुत डिटेल से हम इन चीजों को देखने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि जो सामने चीजें लिखी हुई हैं बस आपको वो बता दी, थोड़ा बहुत उसका बैकग्राउंड बताया जाएगा तब ताकि आपको याद रखने में ईजी रहे वो। क्योंकि आपको अगर किसी का इतिहास पता होगा थोड़ा आप उससे कनेक्ट हो पाते हैं, और कनेक्ट हो पाते हैं तो आप उसको याद रखने के लिए मतलब काफी टाइम तक वो आपको याद रह जाती है। ये मौलिक अधिकार की Part 1 है वीडियो। और टोटल लुसेंट के बारे में या फिर कहीं की जो कॉन्स्टिट्यूशन मैंने स्टार्ट करवा रखा है उसकी 10th video है। और इससे पहले वाली 9 वीडियो वो आप लोगों को एक प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से देख सकते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। अरे इसको क्यों दौरे पड़ रहे हैं, अभी तो चला ही नहीं था। पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम पे जाके। ओके, तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो यहाँ पर आप लोगों को जब आप बुक ओपन करते हैं लूसेंट की, तो आपको पता है कि पहले हम फर्स्ट ऑफ ऑल लूसेंट की बुक ही कंप्लीट कर रहे हैं। तो जब आप अपनी बुक ओपन करते हैं लूसेंट की, वहां पर पॉलिटी में आप 10th topic कह सकते हैं। पॉलिटी के 10th topic में आपको मिलेगा मौलिक अधिकार। वहां पर आपको पहली लाइन में ये बोलेगा कि इसे संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया, यानी यूएसए से लिया गया है। तो क्वेश्चन ये बनता है कि मौलिक अधिकार कौन से देश से लिया गया है, तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, यूएसए। और एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि नागरिकता, नागरिकता के प्रावधान हमने कहाँ से लिए हैं, या फिर हमने एकल नागरिकता अपना रखी है या ड्यूल नागरिकता अपना रखी है, तो ये चीज हमने कहाँ से ली है, तो इसका आंसर हो जाएगा यूके। क्लियर यहाँ पे। तो यानी दोहरी नागरिकता, जैसे यूएसए में दोहरी नागरिकता चलती है ना, कि यहाँ के राज्य जो होते हैं वो अपना अलग पहचान पत्र निकालते हैं और यहाँ का सेंटर जो है वो अलग पहचान पत्र निकालता है। तो यूएसए में दोहरी नागरिकता, ड्यूअल सिटीजनशिप ऐसे चलती है। लेकिन हमारे देश में एक ही नागरिकता चलती है कि वो भले ही राजस्थान, वो हरियाणा, वो पंजाब, कहीं का भी रहने वाला हो, लेकिन उसके लिए पहचान पत्र बनेगा सिर्फ और सिर्फ एक पूरे भारत का ही। तो ये हमारे देश में एकल नागरिकता है। ये कहाँ से ली है? ये यूके से ली है। यहां पर सेकंड लाइन में बोला गया है इसका वर्णन यानी मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के भाग 3 में Article 12 से लेकर Article 35 तक है।
और संविधान के भाग 3 को भारत का अधिकार पत्र यानी इंग्लिश में मैग्ना कार्टा कहा जाता है। इसे मूल अधिकारों का जन्मदाता भी कहा जाता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर मैग्ना कार्टा क्या होता है? देखिए मैग्ना कार्टा क्या है कि 1215 में इंग्लैंड के एक राजा हुआ करते थे, जॉर्ज उनका नाम हुआ करता था, जॉर्ज उनका नाम हुआ करता था। तो इन भाई साहब ने या फिर इन राजा ने क्या किया, अपनी जनता को पहली बार एक पेपर पर कुछ अधिकार लिख कर दे दिए कि ये आपके अधिकार हैं, ये आपके राइट्स हैं। तो पहली बार किसी राजा के द्वारा अपनी जनता को अधिकार दिया गया था, उसी पत्र को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और यही मैग्ना कार्टा हमारे भाग 3 को कहा गया है, क्योंकि यहाँ पर अधिकारों का वर्णन है, हमारे फंडामेंटल राइट्स के बारे में यहाँ पर लिखा गया है। क्लियर? अब सवाल ये उठता है कि मौलिक अधिकारों में संशोधन हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो अभी कि थोड़ा सा डिटेलिंग सवाल है, लेकिन यहाँ पर आप देख लीजिए कहा गया है कि मौलिक अधिकारों में संशोधन हो सकता है एवं राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात यानी नेशनल इमरजेंसी लगी हो आर्टिकल 352 के तहत जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को छोड़कर, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार आता है अपने पास आर्टिकल 21, यानी इस अधिकार को छोड़कर बाकी जितने भी अपने पास मौलिक अधिकार हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, उनको स्थगित किया जा सकता है। स्थगित का मतलब होता है उनको एक टाइम के लिए सस्पेंड किया जा सकता है, उनको खत्म नहीं कर सकते। जब ये इमरजेंसी हटेगी तो फंडामेंटल राइट ऑटोमेटिकली अस्तित्व में आ जाएंगे। तो ये स्थगित यानी सस्पेंड किया गया है, खत्म नहीं किया गया है, दोनों में डिफरेंस है। अब एक आता है कि मूल अधिकार में 7 मौलिक अधिकार थे। 7 मौलिक अधिकारों में आपको पता है एक संपत्ति का अधिकार हुआ करता था। हमारा एक मौलिक अधिकार होता था संपत्ति का अधिकार। उस संपत्ति के अधिकार को हटाया गया था 44वें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। कहां पर हुआ करता था हमारा संपत्ति का अधिकार? मौलिक स्वतंत्रता, मौलिक संपत्ति का अधिकार होता था हमारे सामने आर्टिकल 31 और आर्टिकल 19 के कै में। वहां पर इस मौलिक अधिकार को हटाकर संविधान के आर्टिकल 300 के क्लोज ए के अंतर्गत कानून का अधिकार बना दिया गया, यानी कानूनी अधिकार दे दिया गया इसको। अब यहां पर आपके सामने एक सवाल उठता है कि क्या दो हमारे सामने संपत्ति के अधिकार हुआ करते थे क्या आर्टिकल मौलिक अधिकार में? हाँ भाई, आर्टिकल 19 जो ये कहता था कि फंडामेंटल राइट है आपका प्रॉपर्टी का, वहीं आर्टिकल 31 ये कहता था, ब्रॉड डेफिनेशन दे देता कि आप अपनी प्रॉपर्टी के साथ कुछ भी करें, आप उसे बेचें, आप उसे किराए पे चढ़ाएं, आप उसके ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन करें, कर आज भी सकते हैं, लेकिन आज जो है वो कानूनी दायरे के अंदर आती है। तो अभी मैं आप लोगों को बताऊं, देखिए ये मौलिक अधिकार से क्यों हटाया गया। रीजन ये था कि उस वक्त जमींदारी एक्ट आया गया था कि भाई एक लिमिट के अकॉर्डिंग किसी व्यक्ति के पास जमीन हो सकती है, बाकी जो जमीन है वो दूसरे हिस्से मतलब बांटी जाएगी। तो ये जो जमींदारी एक्ट था उस वक्त आया था, जमींदारी उन्मूलन कहते हैं। तो उस वक्त मौलिक अधिकार हुआ करता था संपत्ति का अधिकार, तो ये आड़े आ रहा था, तो ये आड़े आ रहा था तो ये उस एक्ट को लागू करने में दिक्कत हो रही थी। वहां पर संशोधन किया गया 44वें संविधान संशोधन 1978 के तहत। तो वहां पर क्या किया गया, उस अधिकार को हटाकर कानूनी अधिकार ला दिया गया। अब कानूनी अधिकार का मतलब ये होता है कि आपकी संपत्ति के ऊपर आपका तो अधिकार है ही, साथ में सरकार का भी अधिकार है। मतलब अगर चाहे सरकार कल को आप, मतलब आपके कोई प्लॉट है जो रास्ते में आ रहा है सड़क बनाने के निर्माण में, और सरकार चाहती है कि वो प्लॉट जो है वो आप सरकार को बेच दें, आपको सरकार अच्छा खासा मतलब पैसे भी देगी, और आपकी जिद है कि नहीं भाई मैं तो नहीं बेचूंगा, तो आपके पास वो अधिकार नहीं, वो कानूनी अधिकार है और सरकार वो आपसे ले सकती है वो जमीन। कोई भी डेवलपमेंट का कार्य कार्य करना हो तो वो जमीन आपसे ली जा सकती है, ये कानून, ये सरकार का भी अधिकार हो गया। तो ये मतलब समझे। लेकिन पहले क्या होता था, जब मौलिक अधिकार होता था, नहीं आपसे सरकार नहीं ले सकती थी, तब करके वो मौलिक अधिकार से हटाया गया, उसे कानूनी अधिकार बनाया गया। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा आपको। तो यहाँ पर क्योंकि आगे नहीं है तो आगे ये आ, क्या कहते हैं कि छह ही मौलिक अधिकार हैं, तो मैं सीधा उन्हीं के बारे में बताऊंगा। ये पहले आप लोगों को यहीं पर मैंने डिस्कस कर दिया। अब यहाँ पर नोट आपको ध्यान रखना है कि 1931 में कराची अधिवेशन होता है, वहां पर जो अध्यक्ष होते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल होते हैं, और उन्होंने कांग्रेस ने क्या किया था, घोषणा पत्र में मूल अधिकारों की मांग की थी, और मूल अधिकारों का जो प्रारूप था यानी ड्राफ्ट था वो किसने तैयार किया था, जवाहरलाल नेहरू जी ने तैयार किया था। ओके, तो ये हो गया। अब यहां पर आपके सामने मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार मिलेंगे। तो मौलिक अधिकार में आपको जैसे राइट टू इक्वालिटी होती है, Article 14 से लेकर 18 तक आते हैं। हमारे सामने फ्रीडम होता है, Right to freedom होता है, तो ये कहाँ पर आता है, आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक आता है। शोषण के विरुद्ध यानी एक्सप्लॉयटेशन का अधि-, के विरुद्ध अधिकार होता है, तो Article 23 से लेकर Article 24 तक आता है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कि आप अपने किसी भी धर्म को मान सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार करते हैं, वो कहाँ पर आता है, Article 25 से लेकर 28 तक आता है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार Article 29 से लेकर 30 तक आते हैं। फिर संवैधानिक उपचारों का अधिकार होता है, वो Article 32 में आता है। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ये डेफिनेशन है, इनको ध्यान रखना है आपको, मतलब डिवाइड किया गया है। अब एक सवाल यहाँ पर उठता है कि सर यहाँ लिखा हुआ है 12 से लेके 35 तक, लेकिन शुरुआत हो रही है 14 से, लेकिन अगर आप आगे भी चलेंगे तो देखिए राइट टू इक्वालिटी स्टार्ट हो जाती है, Article 14 के बारे में आ जाती है। फिर भी आप लोगों को मैं यहाँ पर Article 12 और Article 13 ये दोनों आर्टिकल मैं यहाँ पर बता देता हूँ। तो Article 12 जो है इसके अंदर स्टेट की डेफिनेशन दी गई है, स्टेट टर्म को जो है वो डिफाइन किया गया है। स्टेट टर्म को डिफाइन करने का मतलब है इसकी परिभाषा कि इसमें कौन-कौन आता है। भाई इस स्टेट के अंदर, स्टेट यहां पर कोई राज्य नहीं है, स्टेट का मतलब यहां पर देश है, ध्यान रखना। पॉलिटी में आप जब भी स्टेट शब्द जहां पर भी देखेंगे उसका मतलब देश होता है, ना कि राज्य होता है। अब यहां पर स्टेट के अंदर कौन-कौन आता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, वहां पर आप राज्यसभा, लोकसभा, जो हमारे राज्य के अंदर राज्य विधानसभा, राज्य विधानसभा होगी, विधान परिषद होगी, या फिर पंचायत होगी, या फिर जितनी भी हमारी गवर्नमेंट सेक्टर हो गए वो सारे के सारे, या फिर प्राइवेट सेक्टर भी हो गए, वो भी सारे के सारे वो स्टेट के अंदर इंक्लूड होंगे। तो ये कहा गया है कि जितने भी स्टेट के अंदर ये परिभाषा दी गई है उनको कोई भी अधिकार नहीं है कि वो मौलिक अधिकार का हनन करे या उनके खिलाफ कोई भी कानून वो लेकर आए। तो ये बात बोली गई है Article 12 के अंदर। अब Article 13 के अंदर क्या बोला गया? Article 13 के अंदर लॉ है, लॉ को डिफाइन किया गया। लॉ को डिफाइन करने का मतलब यह है कि अगर कोई भी कानून, कोई भी कानून ऐसा बनता है, भारत सरकार ऐसा कोई कानून बना देती है या राज्य सरकार या कोई भी कानून ऐसा बना दिया जाता है जो मौलिक अधिकारों का हनन करता हो या मौलिक अधिकारों के विरुद्ध आता हो, तो उसको नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाएगा, यानी उसे खत्म कर दिया जाएगा। यानी सबसे सुप्रीम है यहाँ पर Fundamental Right, उसके सामने आप कोई भी ऐसा अधिकार नहीं ला सकते जो इनका हनन करे। तो ये बात बोली गई है Article 13 में। क्लियर यहाँ पे। अब थोड़ी सी आपको थोड़ा बैकग्राउंड बताऊं तो काफी इंटरेस्टिंग है। देखिए, एक आर्टिकल 368 आता है अपने पास, जिसके अंदर संविधान संशोधन किया जाता है, अमेंडमेंट किया जाता है। अगर आपको संविधान के अंदर संशोधन करना है तो सरकार कोई पावर कौन देता है? सरकार कोई पावर देता है, यानी पार्लियामेंट कोई पावर देता है, Article 368। तो Article 368 के तहत संविधान संशोधन किया जाता है। आप बात है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट nineteen forty, 1976 की, केशवानंद भारती केस। ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। केशवानंद भारती केस हो गया और एक हो गया आपके सामने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976, ये हो गया। तो क्या होता है कि उस वक्त आप देखें तो 1976 में ये टाइम जो आपको याद हो तो इंदिरा गांधी जी का टाइम था उस वक्त, और यहां पर काफी ज्यादा एक टसल या फिर कहें एक पावर का गेम चल रहा था कि भाई पावर किसके पास जाएगी, कि भाई सबसे सुप्रीम कौन। देखिए, सबसे सुप्रीम कौन का मतलब क्या सबसे सुप्रीम पार्लियामेंट है या सबसे सुप्रीम जो है वो जुडिशरी है। तो इस चीज की पावर जो या रस्साकसी चल रही थी पावर की। उधर इंदिरा गांधी जी कह रही थी नहीं भैया पावर तो हमारे पास ही रहेगी, इधर जुडिशरी यानी न्यायालय कह रहा था नहीं पावर तो हमारे पास ही रहेगी। तो इन्होंने क्या किया था, Article 13 में यह बोल दिया था कि कोई भी अगर आप ऐसा कानून बनाते हैं जो Fundamental Rights के खिलाफ हो यानी मौलिक अधिकारों के खिलाफ हो तो उसे नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाएगा। और इधर इंदिरा गांधी जी ने क्या खेल खेल दिया, इन्होंने ये काम कर दिया कि अगर संविधान संशोधन 307, 368 आर्टिकल के तहत कोई संविधान संशोधन करके कोई नियम लाया जाता है, कोई कानून लाया जाता है, अगर वो विरोध है करता है Fundamental Rights का तो भी वो मान्य होगा। ये कब बोला गया? ये 1976 के तहत बोल दिया गया था। 1976 के तहत इंदिरा गांधी जी के द्वारा यह बात बोल दी गई थी।
भाई उस वक्त जो थी जुडिशरी कहीं ना कहीं कमजोर थी। आपको पता है कि काफी ज्यादा उस वक्त अग्रेसिव थी इंदिरा गांधी जी, बहुत पावर में थी। भाई न्यायालय के पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि उनका विरोध कर सके। तो इन्होंने वहां पर एक छोटी सी एक चाल चल दी न्यायालय ने कि भाई ठीक है, अगर आप कोई भी ऐसा कानून बना रहे हो जो 368 आर्टिकल के तहत आपने संविधान संशोधन करके बनाया है, अगर वो विरोध करता है थ्री, अ, फंडामेंटल राइट्स का, तो ठीक है, उसे नल एंड वॉइड घोषित नहीं करेंगे, उसे खत्म नहीं करेंगे। लेकिन इन्होंने एक गुगली खेल दी। उन्होंने क्या किया, अगर वो मूल ढांचा के खिलाफ है, अगर वो मूल ढांचा के यानी basic of structure, basic structure, basic structure के खिलाफ है, संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ है, तो उसे नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाएगा। इन्होंने एक नई टर्म ला दी यहां पर। यह बात है केशवानंद भारती केस में, तो मूल ढांचा यानी बेसिक स्ट्रक्चर को यहां पर परिभाषित किया गया था। अब अगर आज की डेट में सुप्रीम कोर्ट से या उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट से पूछे कि जजमान बताइए बेसिक स्ट्रक्चर कहते किसको है, तो आपको जान के हैरानी होगी, सुप्रीम कोर्ट ने कभी भी बेसिक स्ट्रक्चर की परिभाषा नहीं दी है। भाई इन्होंने कभी कहा ही नहीं कि बेसिक स्ट्रक्चर इसे कहेंगे। इनको जो लगा कि भाई जो आज की डेट में ऐसा कानून आया जो खिलाफ है, जो मतलब कि, अ, फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है, उन्होंने उठा के उसे कह दिया कि बेसिक स्ट्रक्चर है, और जैसे वो बेसिक स्ट्रक्चर में जाता है उसे नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाता है। अब आप पूछेंगे अरे क्या बात कर रहे हो सर, अगर इन्होंने कभी बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बताया ही नहीं तो ये बात किसकी कर रहे हैं? एक्चुअल में अगर कभी सुप्रीम कोर्ट ने इस बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बता दिया ना, इस मूल ढांचा के बारे में बता दिया, इसकी परिभाषा भी दे दी, तो पार्लियामेंट कोई लूप होल खोज लेगी एक ढंग से, मतलब कि दूसरे तरीके से कानून बनाना चालू कर देगी, और वो मूल ढांचा के अंदर आएगा नहीं तो वो कहीं ना कहीं मूल अधिकार का हनन कर रहा होगा। तो इस करके कभी भी इस चीज की डेफिनेशन बना, इसकी डेफिनेशन बनाई ही नहीं गई। क्लियर हुआ यहाँ पर? तो ये है Article 12 और Article 13। अब ये थोड़ा बहुत सारा मैं सारा का रफ कर देता हूं। हम बात करेंगे समता या समानता का अधिकार जो राइट टू इक्वालिटी के अंदर आते हैं। ध्यान रखना ये जो मौलिक अधिकार है यानी राइट टू इक्वालिटी के अंदर आते हैं अपने पास। राइट टू इक्वालिटी में कौन कौन से आ जाते हैं ध्यान रखने आपको। मौलिक अधिकार यानी Fundamental Right है, ये पहले वाला अपना राइट टू इक्वालिटी में आता है 14 से लेकर 18 तक, ये राइट टू इक्वालिटी है। फिर एक एक करके हम बात करेंगे, और आज अपनी ये वीडियो जो है वो 22 आर्टिकल तक ही रहने वाली है, और बाकी जो है अगले पार्ट में हम कवर कर लेंगे, वो पार्ट 2 हो सकता है या पार्ट 3 हो सकता है। तो चलिए हम बात करते हैं हमारे सामने समता या समानता का अधिकार यानी राइट टू इक्वालिटी, जिसमें राइट टू इक्वालिटी में सबसे पहले आपके सामने आता है Article 14। Article 14 में बात बोली गई है विधि के समक्ष समता। विधि के समक्ष समता का मतलब है Equality before law, यानी कानून के समान आप सब एक समान है, कानून के सामने सब एक समान है। इसका अर्थ यह है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए राज्य यहाँ पर कोई वो नहीं है जो आप हरियाणा पंजाब ऐसे पढ़ते नहीं, राज्य यहाँ पर देश है। राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा, ये Article 14 कहा गया है। अब एक इसमें आपको छोटी सी एक टर्म मुझे आपको समझानी है, उस टर्म का नाम है, एक है बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है, एक है इक्वालिटी, Equality before law. मैंने कोशिश की है यह आप लोगों के लिए साफ साफ बढ़िया बढ़िया अक्षरों में लिखने की। एक होता है Equality before law, एक होता है equal, equal protection of law. Clear यहाँ पे? तो जो चीजें होंगी हमारे सामने, एक होती है equal, equality before law, equality before law, और एक है हमारे सामने equal protection of laws. Clear? अब इनमें फर्क क्या है, इनकी हिंदी भी लिख देता हूं, फिर कहेंगे सर आपने हिंदी नहीं लिखी इनकी, तो हिंदी मैं यहां पे लिख देता हूं। ये है विधि, विधि के समक्ष क्षमता, विधि के समक्ष क्षमता। तो ये हो गया आपके सामने इसकी हिंदी। अच्छा, इसकी हिंदी क्या होगी? विधियों, विधियों का समान संरक्षण। इसकी हिंदी हो जाएगी विधियों का समान संरक्षण। अभी ये पढ़ने में आपको समझ में नहीं आएगा कि ये क्या चल रहा है सर, इसका थोड़ा सा खुलासा करिए, और काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, आपको Article 14 बड़े अच्छे से याद हो जाएगा। देखिए, आपने एक चीज सुनी है ना कि सब कानून के जैसे समक्ष समान है, तो ये वाली जो टर्म चलती है ना Equality before law, ये वाली जो टर्म है वो यूके में चलती है, ये यूके में चलती है, और ये वाली जो टर्म है वो यूएसए में चलती है। वो किस में चलती है? वो यूएसए में चलती है। और हमारे देश में कौन सी टर्म लाई गई है? वो यूएसए वाली लाई गई है। मतलब हमारे देश में इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ चलता है, ये Equality before law नहीं चलता हमारे सामने। क्या मतलब होता है इक्वालिटी प्रोटेक्शन ऑफ लॉ? देखिए एक बात समझिए, इसमें बात बोली गई है कि कानून के समक्ष भाई वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, चाहे वो आईएएस हो चाहे वो आईपीएस हो, वो सारे के सारे समान होंगे और उनके ऊपर समान मतलब एक तरीके से कानून जो है वो रिएक्ट करेगा। लेकिन यहां पर कुछ स्पेशल अधिकार हैं भाई, जो अमीर है जो गरीब है वहां पर थोड़ा सा स्पेशल अधिकार दे दिया गया है या फिर स्पेशल प्रोटेक्शन दिया गया है यहां पर, तो यहां पर थोड़ा सा अंतर दिया गया है। और हमारे देश में ये ज्यादा इसलिए चलता है क्योंकि इसमें पॉजिटिव है। Positive in the sense, suppose इस Equality before law में अगर यहां पर एक गरीब व्यक्ति और एक अमीर व्यक्ति सपोज इन दोनों की गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, इन दोनों की गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है और इनके ऊपर अगर समान कानून अगर लगाया गया, इन पे अगर कोई पेनल्टी लगाई गई, भाई ये तो गरीब व्यक्ति है, भाई एक तरीके से मान लें कि सर इसके पास तो गाड़ी थी नहीं, ये गरीब है तो इसके पास गाड़ी कहाँ से आई, अरे किसी की लेके चला रहा होगा, ऐसे समझ लो। तो इन दोनों के बीच में अगर ये चीज़ हो जाती है तो यहाँ पर कानून इन दोनों के ऊपर समान लागू होगा। लेकिन यहाँ पर जो equality, equal protection of law है, भाई यहाँ पर गरीब के ऊपर थोड़ी सी रहम या फिर कहें कि इसकी परिस्थिति देखी जाएगी और उस परिस्थिति के अकॉर्डिंग यहाँ पर लॉ मतलब या फिर कोई भी सजा का प्रावधान किया जाएगा। तो ये चीज है, तो ज्यादा पॉजिटिव ये है। तो इक्वल प्रोटेक्शन लॉ के अंदर यहाँ पर समान स्थिति देखी जाती है कि भाई आप कौन से तबके से आते हो, भाई आप लोअर मिडिल मतलब कि एक लोअर होता है ना कि कम आमदनी वाले लोग हैं या फिर मिडिल क्लास के लोग हैं या फिर हायर लेवल के लोग हैं, तब तो वहां पर ठीक है। समान क्लास होंगी ना, यानी मैं मान लेता हूं कि एक हाई लेवल क्लास होती है जिसके अंदर हाई इनकम वाले हो गए, एक मिडिल क्लास होती है, एक लोअर क्लास होती है। ये लोअर क्लास का बंदा अगर मिडिल क्लास के साथ अगर उसकी कोई क्लह हो जाती है तो यहां पर इसको प्रायोरिटी ज्यादा दी जाती है, इसके तरफ जो न्यायालय है वो थोड़ा सा नर्म हो जाता है। लेकिन आप सपोज करिए अगर ये मिडिल क्लास का ही इंसान, दो व्यक्ति मिडिल क्लास के ही दो व्यक्ति आपस में अगर लड़ाई कर रहे हैं तो इनके ऊपर कानून समान होगा। यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया जाएगा दो अलग अलग क्लास के बीच में, लेकिन अगर एक ही क्लास है उस क्लास में डिफ्रेंशिएट नहीं किया जाएगा। तो ये ज्यादा पॉजिटिव है हमारे देश में। यहाँ पर सब कुछ एक तरीके से, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, गरीब का संरक्षण यहाँ एक तरीके से गरीब का ध्यान रखा जाता है, लेकिन यहाँ नहीं रखा जाता। भाई हमारे देश में तो आप देखेंगे ना कितनी विविधताएं हैं, लेकिन ये सब चीजें यहाँ नहीं चलती हैं। यूके के अंदर भैया सब कहते हैं कि सब एक समान है। क्लियर? तो ये था आपके सामने Equality before law यानी विधि के समक्ष समता और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, विधियों का समान संरक्षण। तो ये आता है आपके सामने Article 14 में। क्लियर हो गया यहाँ पर? उम्मीद करता हूं अब समझ में आ गया होगा कि Article 14 क्या कहता है। अब देखिए जितने भी हमारे सामने ये आर्टिकल आएंगे ये एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब ये नहीं कि भाई इनको आपको इतना अधिकार दे दिया गया आप जो मर्जी कर लो, ऐसा नहीं है। इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस हैं, यहाँ पर रेस्ट्रिक्शंस की गई हैं। यहाँ पर एक एक करके बात करूंगा इन रेस्ट्रिक्शंस की मैं। देखिए यहाँ पर आते हैं, देखिए Article 15 में, Article 15 बोला है कि देखिए धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी जो सरकार है, जो गवर्नमेंट है, यानी जो देश है, वो धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर नागरिकों के साथ मतलब प्रति जीवन के किसी भी क्षेत्र में भेदभाव नहीं किया जाएगा। दोनों एक जैसे हैं, Article 16 और Article 15 जो है वो दोनों एक जैसे हैं। यहाँ पर लोक नियोजन के विषय के अवसर की बात की गई है कि राज्य के राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होगी। यहाँ पर एग्जम्पशन डाल दिया गया अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी यानी पिछड़ा वर्ग यहाँ पर डाल दिया गया। और अभी अभी क्या हो गया, अभी ईडब्ल्यूएस भी आ गया, यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन भी आ गया यहाँ पर। तो ये बात बोली जाती है यहाँ पर। देखिए Article 15 की बात करें तो यहाँ पर आप कह रहे हैं कि आप भेदभाव नहीं कर सकते, लेकिन भेदभाव एक पॉजिटिव भेदभाव भी होता है, यानी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन भी होता है। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब है कि अगर बच्चों के लिए अगर कोई अलग से कानून निकालना हो तो बेशक निकालिए आप यहाँ पर, तो एक ये चीज हो जाती है। ओके, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं, बच्चों के लिए निकाल सकते हैं, महिलाओं के लिए अलग से कोई सीट रिजर्व करनी है तो वो यहाँ पर कर सकते हैं, उनके एजुकेशन के लिए कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ पर पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन चलता है। क्लियर हो गया। और सेम यहाँ पर Article 16 के अंदर भी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन चलता है। आपने रिजर्वेशन सुना है, तो रिजर्वेशन दिया जाता है जो गरीब तबका हो गया या फिर पिछड़ा वर्ग हो गया, उनको ऊपर उठाने के लिए। स्टार्टिंग में तो ऊपर उठाने के लिए 10 साल के लिए किया गया था, लेकिन बाद में पॉलिटिकल एजेंडे के तहत अपनी वोट बैंकिंग बनाने के लिए इस चीज को जारी रखा गया। एक्चुअल में जिन लोगों तक रिजर्वेशन पहुंचना चाहिए था वो रिजर्वेशन उन तक पहुंच नहीं पाता। अरे ऊंचे तबके या फिर जो आप बात करें एससी कैटेगरी, क्या इसमें, अरे यार ये क्या हो रहा है, ये एक मिनट, अगर आप बात करें एससी कैटेगरी में तो एससी कैटेगरी में क्या आ, अमीर नहीं है क्या? वहां पर उनको जरूरत है कि भाई रिजर्वेशन की? तो रिजर्वेशन वहां पर दिया जाना चाहिए जहां एक्चुअल में जरूरत है। आज की डेट में गांवों में भी काफी सारे एससी एसटी कैटेगरी हैं जिनको रिजर्वेशन की जरूरत है और एक्चुअल में उनके पास वो लाभ नहीं पहुंच पा रहा है। सरकार ने एक तरीके से कोशिश तो की थी कि हाँ अब जो रिजर्वेशन के जिनका उत्थान हो चुका है, जो ऊपर उठ चुके हैं, तो उनको निकाला जाए, तो सरकार ने यहां पर सिर्फ और सिर्फ ओबीसी के लिए किया था। ओबीसी के तहत ये क्या किया था कि एक क्रीमी लेयर बना दी गई थी। तो उस क्रीमी लेयर में जैसे लॉयर हो गया, डॉक्टर हो गया, इंजीनियर हो गया, या क्लास ए वन, क्लास बी, तो यहां पर जो नौकरी प्राप्त व्यक्ति हैं उनको रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। तो ये ओबीसी के लिए था, लेकिन एससी एसटी के लिए ये चीजें नहीं लाई गई थी। तो ये यहां पर चीजें हैं। क्लियर हो गया, या Article 16 हो गया। और Article 17 जो है अस्पृश्यता यानी अनटचेबिलिटी का अंत किया जाए। अब अनटचेबिलिटी क्या होती है? अब सुप्रीम कोर्ट ने, जैसे मैंने कहा ना, basic of structure, basic structure कभी आज तक सुप्रीम कोर्ट ने नहीं बताया, उसकी डेफिनेशन नहीं दी। ऐसे ही इस अनटचेबिलिटी का भाई इसकी डेफिनेशन सुप्रीम कोर्ट ने आज तक नहीं दी है। भाई अगर कभी भी इसकी डेफिनेशन दे दी गई अस्पृश्यता की, अब सोचिए अगर डेफिनेशन यहां पर दे दी गई तो इंसान दूसरे तरीके से कोई भेदभाव करने लग जाएगा। ये एक तरीके से महसूस की जाने वाली चीज है, इसको आप अनटचेबिलिटी में नहीं ला सकते। मतलब कि कोई भी टर्म आपके इसके बताएं, ये महसूस की जा सकती है। आपने देखा भी होगा गांवों के अंदर जैसे जाते हैं कि जो दूसरी कैटेगरी में होता है, एक होता है ना कि निम्न जाति उच्च जाति, वैसे ऐसा कुछ होता नहीं है, सिस्टम बना दिया गया है। तो दूसरी जाति के जो एक उच्च जाति जैसे बोला जाता है, अगर वहां पर उनको उसके सामने कोई निम्न जाति का व्यक्ति आता है तो उसने क्या किया, उसको थोड़ा सा नीचे बिठाना, उसको अलग बर्तन के अंदर कोई चीज प्रोवाइड करना, तो ये अनटचेबिलिटी के अंदर आती है। तो ये चीज जो है वो आज की डेट में इलीगल है और उसके ऊपर सजा भी है। तो ये हो गया हमारे सामने। फिर ये आता है हमारे सामने Article 18।
अब आर्टिकल 18 में क्या होता है कि इसमें बोला गया उपाधियों का अंत। भाई आर्टिकल 18 में बोला गया है उपाधियों का अंत। उपाधियों का अंत का क्या मतलब होता है? उपाधियों का अंत का मतलब यह होता है कि जैसे आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो हिस्ट्री में आपको देखा होगा ना, वो महाराजा, राज बहादुर, राय बहादुर, ये दीवान साहब, नवाब साहब, ऐसे उपाधि जो दी जाती थी वो अंग्रेजों द्वारा दी जाती थी। लेकिन भारत में इसका अंत कर दिया गया कि भैया कोई भी उपाधि नहीं चलेगी आज की डेट में। आप ये राजा, नवाब, महाराजा, राज बहादुर, राय बहादुर ये सब नहीं लगा सकते हो। एक तो ये चीज होगी। फिर आपने कभी देखा होगा, अरे सर हमने सैफ अली खान को तो देखा है, नवाब सैफ अली खान बोलते थे। देखिए आप बोल सकते हैं, लेकिन सैफ अली खान अगर कभी भी अपने सपोज अपने लीगल काम के लिए डॉक्यूमेंट बनवाते हैं तो वहां पर अपना नाम सैफ अली खान लिखेंगे, ना कि नवाब सैफ अली खान लिखेंगे। आप खुद अपनी मर्जी से बोल सकते हैं, उसमें कोई बाध्यता नहीं है, लेकिन वो व्यक्ति वो खुद उस चीज का यूज नहीं कर सकता। तो ये उपाधियों का अंत हो जाता है यहाँ पर। और भारत सरकार द्वारा देखिए भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, सेना के परमवीर चक्र, वीर चक्र आदि पुरस्कार आर्टिकल 18 के तहत दिए जाते हैं। मतलब देखिए अगर किसी व्यक्ति ने, देखिए आर्टिकल 18 के तहत ही अगर किसी व्यक्ति के पास भारत रत्न गया है तो भारत रत्न उनको मिला है, तो भारत रत्न के तहत अब वो ही नहीं है कि सपोज किसी ए व्यक्ति को भारत रत्न मिला, इसका नाम ए था और अपने नाम के आगे भारत रत्न लगाए या अपने नाम के पहले भारत रत्न लगाए, तो ये भी वैलिड नहीं है भाई, ये नहीं कर सकते। हाँ दूसरा व्यक्ति कर सकता है सम्मान में, लेकिन वो खुद अपने लिए ऐसा यूज नहीं कर सकता। क्लियर हो गया। और आप सोचें कि अगर कोई व्यक्ति लगा ही ले तो क्या हो, क्या उसके लिए कोई सजा का प्रावधान है? नहीं, उसके लिए कोई सजा का प्रावधान नहीं है। मे बी गवर्नमेंट जो है वो पुरस्कार जो है वो वापस ले ले, तो ये सब चीजें हो सकती है, कोई सजा का प्रावधान नहीं हो सकता। तो आर्टिकल 18 में क्या है, उपाधियों का अंत है, यानी टाइटल्स को जो है यहाँ पर एबॉलिश किया गया है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये हो गया हमारे सामने इक्वालिटी, Right to equality के जितने भी आर्टिकल थे हमने इन चीजों को कवर कर लिया है। अब हम बात करें स्वतंत्रता का अधिकार, Right to freedom की बात कर लेते हैं। देखिए Right to freedom में हमारे सामने आते हैं 19 सबसे पहले, और 19 में आपको पता है कि 19F संपत्ति का अधिकार हुआ करता था, उसे 44वें संविधान संशोधन द्वारा 1978 इसको हटा दिया गया और आर्टिकल 300 के क्लोज ए में डाल दिया गया, कानूनी अधिकार दे दिया गया, इसको कानूनी बना दिया गया। अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया ना कि आपको आ, आपकी संपत्ति के ऊपर आपका भी अधिकार है, लेकिन सरकार का भी अधिकार है। कल को सरकार चाहे भाई मुझे कुछ बनाना है, आप पैसे ले लीजिए, दिया जाएगा आपको, कुछ पैसे दिए जाएंगे, इवन 4 गुना जितनी भी आपकी प्रॉपर्टी होती है उसकी उस वक्त जितनी भी आ, पैसे होते हैं उससे 4 गुना सरकार जो है पैसे देती है। तो ये दिया गया है, लेकिन आप नहीं माने तो, तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, सरकार ले लेगी आपसे। ऐसा नहीं है कि आप जिद करके बैठ गए तो आपकी नहीं चलेगी वहां पे। तो तभी तो ये मौलिक अधिकार से हटाकर इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया।
अब यहाँ पर छह अधिकार और पढ़ लेते हैं। देखिए आर्टिकल 19 के ए में बोलने का अधिकार है, इस बोलने के अधिकार में ही प्रेस की स्वतंत्रता आती है। अब बोलने की स्वतंत्रता का अब ऐसा नहीं है कि आप जो मुंह में आया वो बोलना स्टार्ट कर दिया। भैया आपने सामने कोई व्यक्ति खड़ा था, आपने उसको गाली देनी शुरू कर दी, तो आपने भैया बोले जा रहे हो, आप कहो कि नहीं भैया हमें तो आर्टिकल 19 ए के तहत तो बोलने का अधिकार है, स्वतंत्रता है हमें बोलने की, तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। भाई आपके ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं, आप ऐसा नहीं है कि देश के खिलाफ बोलने लग जाओ या फिर दूसरे की डिग्निटी या फिर उसकी जो होता है ना कि गर्व के साथ उसको जीने का अधिकार है, उसको भी सम्मान का अधिकार है, तो आप उसका भी हनन नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस है, हर एक अधिकार के ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन दी गई है। दूसरा यहाँ पर आर्टिकल 19 के बी में शांतिपूर्वक बिना हथियारों के एकत्रित होने का सभा करने की स्वतंत्रता है। भाई आप दो तीन दोस्त मिलके या आप पांच छह मित्र मिलके रात शाम के टाइम में घूम सकते हैं, ये अधिकार है आपका, घूमे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने इकट्ठे हुए हथियार ले लिए, भैया चलो भैया मारते हैं दूसरों को डराते हैं, ये चीज़ नहीं हो सकती, ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस आ जाती हैं यहाँ पर। क्लियर। सेम आर्टिकल 19 के सी में संघ बनाने की स्वतंत्रता है। संघ जैसे कि आपने सुना ना कि एक बस ड्राइवर का जो होता है, उन बस जो ड्राइवर्स होते हैं उनका एक यूनियन होता है, या ऑटो रिक्शा होते हैं उनका एक यूनियन होता है, वो संघ होता है। अपने अपने एक तरीके के जो क्षेत्र में लगे हुए लोग हैं वो अपना एक संघ बना सकते हैं, वो उसको बनाने की स्वतंत्रता है यहाँ पर। ओके, आर्टिकल 19 के डी में किसी भी किसी आ, मतलब कि देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन की स्वतंत्रता है। अब आवागमन की स्वतंत्रता है, इसका मतलब ये नहीं कि आप चले गए भैया मुझे तो आ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाके बैठना है, <laughs> यहाँ पर मुझे घूमना है, तो ऐसा नहीं कर सकते ना आप। भाई आप चले गए राष्ट्रपति के भवन, राष्ट्रपति भवन के अंदर, वहां पर आप हर एक कमरे में जा जाके देख रहे हैं कि भैया मुझे तो आवागमन की स्वतंत्रता है, तो वहां पर वो भी नहीं है। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस है यहाँ पर। और आर्टिकल 19 ई में देश के किसी भी हिस्से में निवास करने की, बसने की स्वतंत्रता है, इसको हटा सकते हैं आप, अपवाद, भाई जा सकते हैं आप। अब यहाँ पर ये चीज़ है कि स्वतंत्रता है निवास करने की, तो फिर वही सवाल उठता है कि मुझे तो राष्ट्रपति भवन में कमरा चाहिए, मैं ले लूँ क्या? <laughs> नहीं भैया नहीं ले सकते तुम, वो चीज़ नहीं है। देखिए हर एक आर्टिकल की यहाँ पर आपको एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट नहीं है, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस है यहाँ पर। कोई भी आर्टिकल एब्सोल्यूट नहीं मिलेगा आप लोगों को, कुछ ना कुछ उसके पीछे रेस्ट्रिक्शंस दी हुई मिलेंगी। फिर वहीं आर्टिकल 19 का जी कहते हैं किसी भी व्यापार एवं जीविका चलाने का अधिकार है। अब इसके लिए आपने कहा कि देखिए जी मैं तो किसी को मारना चाहता हूँ, उससे मेरी जीविका चलती है, ऐसे थोड़ा ना हो जाएगा। तो ये सब चीजें हैं वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन के तहत आती हैं। उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आपको समझ में आई होंगी। पूछा जाता है कि आर्टिकल 19 में क्या क्या चीजें आ जाती हैं और इसी में प्रेस की स्वतंत्रता आ जाती है। ओके, अब ये हो गया हमारे सामने आर्टिकल 19, जिसके अंदर आपने छह आर्टिकल देख लिए और सातवां आर्टिकल मैंने आप लोगों को बता दिया जिसको हटाया गया था। 300 आर्टिकल में क्लोज ए में इसको डाल दिया गया, कानून का अधिकार बना दिया गया। क्यों बना दिया गया? रीजन ये था अगर कोई संपत्ति सरकार अगर कोई कार्यक्रम कार्य करना चाहती है, डेवलपमेंट का काम करना चाहती है, और आप अपनी संपत्ति तो नहीं देना नहीं चाहते और वो मौलिक अधिकारों के तहत आता है। अब मौलिक अधिकारों के तहत आता है, आप तो चले गए सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट रक्षक होता है ना मौलिक अधिकारों का, आप चले गए सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया ये तो इंसान का मौलिक अधिकार है, आप तो कुछ कर ही नहीं सकते, इससे सरकार रह गई अटक के। अब रह गई तो उसने क्या किया कि चलो इसका तो इलाज करते हैं, चौवालीसवें संविधान, संविधान संशोधन करते हैं और 1978 के तहत भैया चलो उसको हटाई देते हैं, उसको कानूनी अधिकार बना देते हैं। कहते हैं अब लेकर अब ले सकते हैं क्या? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अब ले सकते हो आप, अब आपको पूरी स्वतंत्रता है। तो ये हो गया हमारे सामने। अब आते हैं, हम बात करें Article 20, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। भाई यहां पर बात बोली गई है, अगर आपने कोई आ, कोई क्राइम कर दिया और आपने कोई क्राइम कर दिया, आप कन्विक्ट हो गए, यहाँ पे आपको मतलब कि पूरा एक तरीके से आ, सारा जांच पड़ताल करके एविडेंस आपके खिलाफ है, आपको अपराधी घोषित कर दिया गया है, मतलब एक तरीके से मानने की आ, कह रहा हूँ कि इमेजिनेशन कर लीजिए, कहीं कहो कि मुझे ही क्यों बोल रहे हो सर, एक तरीके से इमेजिनेशन बोल रहा हूँ मैं। तो आपको अपराधी घोषित कर दिया गया और अपराधी घोषित करने के बाद आपके पास क्या क्या अधिकार आते हैं उसके बारे में बताया गया Article 20 के अंदर। क्या बोला गया है कि देखिए इसके अंदर आपको तीन तरीके के स्वतंत्रता मिलेगी। देखिए कितनी खूबसूरती हमारे संविधान की, अपराधी को भी अधिकार दिए जा रहे हैं। अधिकार क्या है कि किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक ही बार सजा मिलेगी, दो बार नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल आपने चोरी की, चोरी की आपको मान लें तीन महीने की सजा हो गई, अब तीन महीने बीते, आपको सरकार मतलब कि न्यायालय ने फिर से भैया तीन महीने फिर से दे दो इसको, तो ये नहीं हो सकता। लेकिन आपने चोरी की, तीन महीने की सजा काटी, आप बाहर गए, आपने फिर से चोरी की, आपको फिर से तीन महीने की सजा हो सकती है। मतलब आप क्राइम करेंगे, क्राइम करने के बाद आपको सजा दोबारा से वही सेम मिल सकती है, लेकिन सेम क्राइम के लिए दो बार सजा नहीं मिल सकती। तो ये हो गया हमारे सामने। एक आता है अपने पास दूसरे नंबर पे कि अपराध करने के समय जो कानून था उसके तहत सजा मिलेगी, न कि पहले वाले कानून आ, मतलब पहले या बाद में बनने वाले कानून के तहत। भाई एग्जाम्पल आपने क्रिमिनल के लिए चीजें होती हैं, सिविल के लिए थोड़ी बहुत इसमें चेंजेस हो जाती हैं, जैसे जीएसटी हो गया, जीएसटी जैसे लागू किया गया तो भैया वो पुराने टाइम से लागू कर दिया गया था, लाया गया उसे समझ लो भैया आज की डेट में 2022 के अंदर कोई कानून यानी फिर कहें कि जीएसटी फिर से लाया जाता है और ये कहा गया कि भाई ये तो है पुरानी डेट 2000 से भी लागू होगा ये, तो वो कर सकते हैं। लेकिन ये सिविल मामलों में छोटे मोटे उसके अंदर कर सकते हैं, लेकिन क्रिमिनल मामलों के अंदर वो नहीं कर सकते। जैसे कि आपको पता है ना निर्भया केस हुआ, निर्भया केस के अंदर एक वो जुवेनियल जो था जिसकी उम्र सत्रह थी और हमारे देश में अठारह साल के बच्चे तक को भैया सजा नहीं कर सकते थे, ये पहले हुआ करता था। आज तो जुवेनियल में किसमें मतलब कि किसमें कंसिडर किया जाएगा, जीरो से लेकर सोलह तक को, ये बाद में लाया गया, लेकिन ये चीज जो है वो इस सत्रह साल के ऊपर लागू नहीं हो सकती थी। तो ये चीज कह रहा हूं कि मैं अब यहां पर थर्ड में क्या बोला गया कि किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध, मतलब कि आप गवाही के लिए बाध्य नहीं कर सकते। और इवन हमारे देश में तो कई जगह ऐसा है कि आपने अगर मान भी लिया कि हाँ भाई मैंने किया है, तो वो एक तरीके से एविडेंस के तहत कंसीडर किया जाएगा। सरकार, कोर्ट तो फिर भी यही कहेगी पुलिस को कि आप इन्वेस्टिगेशन करिए और एविडेंस लेके आइए, यहाँ पर केवल एक गवाही के देने के तौर पर हम इनको सजा नहीं दे सकते, तो आप खुद के खिलाफ गवाही नहीं दे सकते। तो ये हो गया हमारे सामने। तो कितनी बढ़िया चीजें हैं ये चीजें की गई हैं। अब आगे चलते हैं। अब आर्टिकल 19 है, 21, 21 में जैसे प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है, काफी इंपॉर्टेंट है कि आपको जीने का अधिकार है भाई। किसी भी व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्ति, व्यक्तित्व, ये पता नहीं कैसे बोला जाता है, व्यक्तित्व जैसे भी है, स्वतंत्रता के अधिकार को वंचित नहीं किया जा सकता। मतलब कि आपके जीने का अधिकार आपसे छीना नहीं जा सकता, सिंपल सिंपल शब्दों में ये बात बोली गई है। और आर्टिकल 21 के तहत ही, अब देखिए जो भी आर्टिकल निकल के आते हैं ना, आपने, आपने आर्टिकल 91 ए पढ़ा, 91 आर्टिकल का ए में आपको बोला गया कि आपको स्वतंत्रता है अपने विचार व्यक्त करने की, और उसी में एक आर्टिकल आपने पढ़ा कि प्रेस की स्वतंत्रता है, इसे इन्फर्ड आर्टिकल, इन्फर्ड राइट कहा जाता है कि उससे हमने निकाल लिया वो आर्टिकल। भाई बोला तो नहीं गया लेकिन उसका मतलब तो कहीं ना कहीं वो बनता है ना, प्रेस की स्वतंत्रता में आप बोल ही तो रहे हो एक तरीके से, अपने विचार ही तो रख रहे हो, आप विचार करने की स्वतंत्रता है आपको। ठीक ऐसे ही आर्टिकल 21 में आपको जीने का अधिकार है, तो उस जीने के अधिकार में भी देखिए कितनी बढ़िया बात है, बोला गया कि आर्टिकल 21 के तहत प्रत्येक सरकार का दायित्व बनता है कि वह अपने नागरिकों को स्वास्थ्य और स्वच्छ पर्यावरण उपलब्ध कराए। यह आपका राइट बनता है कि आपको अच्छा स्वास्थ्य मिले, आपको अच्छा पर्यावरण मिले, ये इसी आर्टिकल से निकल के आता है। इवन बहुत सारे आर्टिकल जो है वो आपके तहत मिलते हैं, भाई आपको फेयर ट्रायल मिले, ये सब चीजें आ जाती हैं इसके अंदर, या फिर आपको सोने का अधिकार है, काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आपको इलेक्ट्रिसिटी का अधिकार है, आपको भाई अधिकार है कि आप नॉइज पोल्यूशन में ना रहें, ये आपको अधिकार है। इवन आपको ये अधिकार है कि आपको हथकड़ी ना लगाया जाए अगर आपकी आपको सजा जो है वो 3 साल या 3 साल से कम हुई है तो, तो इसके अंदर आप हथकड़ी ना लगवाने का भी आपको अधिकार है। तो ये सारे अधिकार कहाँ से निकाले गए हैं? ये आर्टिकल 21 से ही निकाले गए हैं। आपको वही लीगल सहायता की अधिकार है, आपको बहुत सारी चीजें हैं, मतलब इतनी सारी चीजें कि आप बाहर जाने का आपको अधिकार है, मतलब राइट अगेंस्ट बॉन्डेड लेबर का अधिकार है, इतनी सारी चीजें आपको दी गई हैं इस आर्टिकल 21 के तहत ही। इतने सारे इन्फर्ड आर्टिकल निकाल लिए गए हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर ये जो बात बोली जा रही है ना, अक्टूबर 2010 में राष्ट्रीय हरित न्यायालय न्यायाधिकरण की स्थापना की गई। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की मुख्य पीठ नई दिल्ली में है, जबकि 4 अन्य पीठें भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई में है। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण देश में पर्यावरण से संबंधित मामलों के लिए उत्तरदायी हो गया। तो आर्टिकल 21 यहां पर आ जाता है।
फिर हम बात करते हैं Article 21 का ए, ये काफी इंपॉर्टेंट है, 6 से लेके 14 वर्ष के उम्र के बच्चों के लिए ऐसे ढंग से जैसे कि राज्य यानी जो दे, जो देश चाहे विधि द्वारा स्थापित, विधि द्वारा अवधारित करे, उन्हें निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराए। 86वां संशोधन 2002 में ये चीज ऐड की गई थी। हमें देखिए लगभग कितने साल लगे, 2002 में तो ये आया था, लेकिन 2009 में एक्ट बना था, 2009-2010 में, तो इतना टाइम हमें लग गया था इस चीज को लाते लाते। कितना टाइम लग गया भाई हमें, भाई शिक्षा भी एक मूल अधिकार में आनी चाहिए, और 6 से लेके 14 तक, लेकिन इसमें भी बहुत सारी कमियां आती हैं 6 से लेके 14 तक। भाई आप एक बात बताओ, चौदह, चौदह साल का बच्चा कौन सी क्लास पास करके निकल रहा होगा, है कौन सी, 7वीं 8वीं, हद से ज्यादा 7th या 8th, इतनी। भाई हमारे देश में जो एग्जाम निकलते हैं वो भी टेंथ, टेंथ बेस पे, इस बेस पे निकलने स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पर कम से कम उसको ग्रेजुएट, ग्रेजुएट नहीं तो कम से कम 12th level तक की तो शिक्षा यहाँ पर प्रोवाइड करानी चाहिए ना। बट फिर भी यहाँ पर किया गया, एहसास हुआ कि हाँ 6 से लेके 14 तक जो यहाँ पर बच्चों को फ्री शिक्षा देनी चाहिए, लेकिन इसमें भी गुगली खेली गई है सरकार के द्वारा। भाई जो ब्यूरोक्रेट हैं उन्होंने इतनी बढ़िया चाल चली इसके अंदर कि भैया ठीक है, अब आप सोचिए कोई व्यक्ति, कोई बच्चा जिसको शिक्षा नहीं मिल रही, आप देखते भी हैं कोई बच्चा जिसको शिक्षा नहीं मिल रही है, आ, आप कहेंगे कि भैया इसको तो सरकार शिक्षा दे नहीं रही है, लेकिन यहीं पर फंडामेंटल ड्यूटी आर्टिकल 51 के आर्टिकल 51 के क्लोज ए में यह बात बोली गई है, जिसमें 11 ड्यूटीज हैं, जिसमें यह बात बोली गई है कि अभिभावक यानी जो माता पिता हैं उनकी ड्यूटी बनती है कि वो अपने बच्चे को स्कूल के अंदर दाखिल करवाएं, बाद में सरकार का कर्तव्य होगा उसे फ्री शिक्षा देना, पहला तो अपना आपका कर्तव्य निभाना होगा आपको। तो ये गुगली खेल दी गई है यहाँ पे। अब आप किसी बच्चे को देखेंगे ना, कहेंगे सरकार ने दे नहीं रहे भैया, 7 साल का बच्चा है इसको शिक्षा नहीं दे रहे, तो सरकार कहेगी भैया इसको लेके कौन आया है स्कूल में, हम तब तब तो शिक्षा देंगे ना जब लेके आओगे तब। तो ये सब चीजें हैं। तो ये हो गया हमारे सामने Article 21 हो गया, जिसके तहत शिक्षा का अधिकार आता है 21 के आर्टिकल मतलब क्लोज ए के अंदर। अब ये आते हैं Article 22, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध के संरक्षण। देखिए अगर किसी व्यक्ति को मनमाने ढंग से अगर हिरासत में यानी अरेस्ट कर लिया गया तो उसे 3 प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई। एक तो भाई ये बताना होगा आपको अरेस्ट क्यों किया गया, दूसरी चीज उसको 24 घंटे के अंदर आने जाने के समय को छोड़कर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा, और उसे अपने मनपसंद का वकील करने का अधिकार होगा, उसे सलाह करने का अधिकार, उसे सब ये चीजें हो गई हमारे सामने। तो ये हो गया अरेस्ट एंड डिटेंशन के लिए। ओके, अब यहां पर आपको दो चीजें समझनी है, दो चीजें यहां पर हिंदी में समझा देता हूं, फिर कहेंगे सर इंग्लिश में आ रहा है। एक होता है दंड, एक होता है दंड विषयक, एक होता है दंड विषयक और एक होता है आपके सामने निवारक। अभी जो आप पढ़ेंगे ना निवारक के बारे में पढ़ेंगे, एक होता है निवारक, एक होता है दंड विषयक। अब यहां पर क्या है, इस दंड विषयक में क्या होता है, आपको भाई पकड़कर कोर्ट में लाया गया, कोर्ट में लाया गया और कोर्ट में लाने के बाद आपके खिलाफ सारे एविडेंस मौजूद थे और कोर्ट ने वो सारे एविडेंस चेक किए और उसको सही लगा, वो सेटिस्फाई हुआ और उसने सजा दे दी यहाँ पर, और सजा दे दी, सजा देने के बाद आपको मतलब वो भुगतना पड़ेगा, तो वो दंड विषयक के अंदर आ जाता है, ये दंड विषयक के अंदर आता है। लेकिन निवारक के अंदर क्या होता है, निवारक के अंदर होता है उल्टा, उल्टा ये भैया इसके अंदर यहाँ पर कोई भी आपको आ, ऐसा नहीं है कि आपके एविडेंस आए हैं तब आपको सजा दी जा रही है, नहीं भैया पहले ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा यहाँ पर आपको, और गिरफ्तार कर लिया जाएगा कम से कम तीन महीने, तीन महीने तक जेल में रखा जाएगा और तीन महीने के बाद आपको आपको मतलब आवाज़ उठाने का या फिर कहें कि आपको वकील करने का अधिकार तब दिया जाएगा यहाँ पर। और इवन तीन महीनों से भी ज़्यादा, कई कई बार छः छः महीनों तक, इतना ज़्यादा अत्याचारी कानून है ये निवारक। तो अब बढ़िए जरा, यहाँ पर क्या है, निवारक निरोध लिखा गया है। तो निवारक निरोध समझिए आप क्या है। निवारक निरोध भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 के क्लोज कह सकते हैं कि तीन और चार और पांच और छह के छह में तत्व संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है। निवारक निरोध कानून के अंतर्गत किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति को अपराध करने के पूर्व यानी पहले ही गिरफ्तार कर लो भैया। अब पूर्व कहेंगे सर ये कि तो किसी को भी उठा सकते हैं। देखिए इसका काफी ज्यादा इल्जाम यही उठता है कि इसका मिस यूज किया जाता है। भाई आप समझिए कि आपका कलेक्टर आपके जिले में आपने वो कलेक्टर के साथ आपकी थोड़ी बहुत तहस मतलब कि बहस हो गई, कुछ इतना ज़्यादा हो गया, तो कलेक्टर साहब ने कहा कि भैया इसके घर में कुछ असला वसला रख दो रख दो, पुलिस को गया, पुलिस को असला वसला मिला और डाल दिया आपको, तो भैया इसके अंदर लटक गए आप तो तीन से छः महीने तक यहाँ पर। तो ये वाली चीज़ है यहाँ पर, इसका मिसयूज़ भी होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। और इवन आप देखिए ये जो चीज़ थी वो अंग्रेजों के द्वारा शुरू की गई थी भारत के अंदर, और अब ये अंग्रेजों के द्वारा शुरू की गई थी, अब उनके देश में ही नहीं है ये, लेकिन हम चला रहे हैं बड़े खुले में, आज भी चलती है हमारे देश में, बड़े खुले में चलती है चीज़। इवन काफी सारे देशों में तो ये चीज़ है भी नहीं, और जिनके पास है ये तब भी है जब इमरजेंसी है, तब वहां पर। हमारे यहाँ तो बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में चीजें चल रही हैं कि पकड़ लो जिनको पकड़ना हो आप। तो निवारक निरोध का उद्देश्य व्यक्ति को अपराध करने अपराध के लिए दंड देना नहीं, वरन उसे अपराध करने से रोकना है। बहुत बढ़िया। वस्तुतः यह निवारक निरोध राज्य की सुरक्षा, लोक व्यवस्था बनाए रखने के लिए भारत सुरक्षा संबंधी कारणों से हो सकता है। जब किसी व्यक्ति को निवारक निरोध के किसी विधि के अधीन गिरफ्तार किया जाता है तो तब देखिए उसके साथ क्या क्या होता है कि सरकार ऐसे व्यक्ति को तीन महीने तक उसको जेल में बंद कर सकती है, और गिरफ्तार व्यक्ति को तीन महीने से अधिक अगर उसे और जेल में रखना है तो भैया वहां के आपको सलाहकार से मतलब आज्ञा लेनी पड़ती है। तो ये चीजें हो सकती हैं। और इस प्रकार जो व्यक्ति जिसको डिटेन किया गया है, जिसको अरेस्ट किया गया है, उसको जितना जल्दी हो सके उसको रीजन बताओ क्यों दिया, मतलब कि क्यों अरेस्ट किया गया है। अगर ऐसा लगता है कि भैया वो रीजन जो है आप बता देंगे तो उससे खतरा हो जाएगा, तो आप ना बताएं। फुल ऑन पावर है यहाँ पे, फुल ऑन पावर। और उसके बाद उस व्यक्ति को जितना जल्दी हो सके अपने वकील को करने की उसको छूट दी जानी चाहिए। लेकिन वो भी कब? वो भी भैया तीन महीनों बाद। ऐसा नहीं है जल्दी से जल्दी, तीन महीने बाद या छह महीने बाद रखेंगे वहां पर। और इस निवारक निरोध के तहत कुछ कुछ कानून आए थे, उनको आपको जानना जरूरी है। एक था निवारक निरोध अधिनियम 1950 में लाया गया था। 26 फरवरी 1950 का पहला निवारक निरोध आया था। और ये, ये इसलिए लाया गया था कि जो राष्ट्र विरोधी तत्व है, उस वक्त तो देखिए देश आजाद हुआ था, वहां पर काफी सारी देश को तोड़ने की गतिविधियां चल रही थी, उसको रोकने के लिए चीजें की गई थी। और इसे एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को वैसे खत्म हो जाना चाहिए था, लेकिन टाइम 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 इसके अंदर संशोधन किया गया और इसको बढ़ाया गया और इसको खत्म किया गया इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। लेकिन इसकी जगह भैया इतना आसान थोड़ा था, एक गया तो दूसरा आया, फिर आया मीसा आया, मीसा आया चौवालीसवें संविधान संशोधन नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। कुछ ऐसे नियम थे जो इसके विरुद्ध थे, तो इसके चलते यानी इस मीसा के विरुद्ध थे तो इस मीसा को खत्म कर दिया गया। तो चलिए कोई ना, मीसा को खत्म किया तो और भी काफी सारी चीजें हैं उनको लेकर आएंगे। तो उन्नीस सौ अस्सी में राष्ट्रीय सुरक्षा कानून आया, जम्मू कश्मीर के तहत अन्य राज्यों में भी लागू था, मतलब सभी में लागू था। विदेशी मुद्रा संरक्षण तस्करी निरोध अधिनियम आया उन्नीस सौ चौहत्तर में। पहले इसमें तस्करों के लिए नजरबंदी की अवधि एक वर्ष थी, तेरह जुलाई उन्नीस सौ चौरासी के एक अध्यादेश द्वारा ये दो वर्ष कर दी गई। तो ये था। फिर ये रहा, ये तो काफी भयंकर ही था, टाड़ा था भैया ये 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 व्यक्ति आप देख रहे हो ना संजय दत्त, इनके ऊपर टाड़ा ही लगा था भाई, इतनी ज्यादा बुरी हालत कर दी गई थी। आप देखिए एक रिपोर्ट थी, रिपोर्ट के तहत बताया गया था कि लगभग पिचहत्तर हजार लोगों को अरेस्ट किया, डिटेन किया गया था इस कानून के तहत, और जिसमें से लगभग चार सौ पर ही, मतलब बाकी मतलब चार सौ पर ही ये कहीं ना कहीं फिट बैठा था। और इन चार सौ पे भी इतनों ने इतना कोई बड़ा क्राइम नहीं कर रखा था, लेकिन फिर भी लगाया गया था। बाकी देखिए कितनी ज़्यादा जनसंख्या में लोगों पर इस कानून के तहत मतलब अंदर डाल दिया गया था। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट क्या, काफ़ी ज़्यादा भयानक है ये। तो सबसे अधिक प्रभावी और सबसे ज़्यादा कठोर था ये। तेईस मार्च तेईस मार्च उन्नीस सौ पचानवे को इसे खत्म कर दिया गया। लेकिन खत्म किया गया तो भैया सरकार ने चलो एक और ले आते हैं, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑर्डिनेंस यानी पोटो, ये लेके आ गए पच्चीस दिसंबर पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ दो हजार एक को लागू किया गया। यानी टाडा का ही भाई यही है, पोटो टाडा का ही एक रूप है। और इसके अंतर्गत तेईस आतंकवादी गुटों को प्रतिबंधित यानी रिस्ट्रिक्ट किया गया। आतंकवादी और आतंकवादियों में संबंधित सूचना को छुपाने वाले को भी दंडित करने का प्रावधान था इसके अंदर। पुलिस शक के आधार पर, point to be noted, police शक के आधार पर किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है, किंतु बिना आरोप पत्र के तीन महीने से अधिक हिरासत में नहीं रख सकती। पोटा के अंतर्गत गिरफ्तारी व्यक्ति गिरफ्तार व्यक्ति हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है, लेकिन तब उसके तीन महीने बीत गए हों, उसने तीन महीने काट लिए हों तब। और पोटा अट्ठाईस मार्च दो हज़ार दो को एक अधिनियम लाया गया, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, उसे पोटा कर दिया गया यहाँ पे। क्लियर यहाँ पे।
अब यहाँ पर एक इकतीस इकतीस यानी इक्कीस सितंबर 2004 को एक अध्यादेश द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया। अब आप कहें कि अब नहीं है क्या? अब है ना, यूएपीए है, आज की डेट में ये भी चलता है। तो इसके तहत भी क्या हो रहा है कि आ, लोगों को पकड़ पकड़ के डाल दिया जाता है कि भैया हाँ आप तो ये अनएक्टिविटी, अनलॉफुल एक्टिविटी कर रहे हो यहाँ पर। ये चीज़ें अभी भी चल रही हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा। ये पार्ट वन था, इसके बाद हम और भी जो हमारे आर्टिकल बचे हैं उन्हें पार्ट टू, पार्ट थ्री में कवर कर लेंगे। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और ज़्यादा ही पसंद आ गए तो शेयर करें। देखिए आपके एक शेयर से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है या सब्सक्राइब से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.